हालो फ्रेंड्स नमस्कार स्वागत था आपका यूटूब चैनल पर और एक अनदर वीडियो आज जी शेयर की बात होगी वो है यस बैंक इसका अनलेसिस और न्यूज पूरा वीडियो देखे आप लोग और चैनल को सस्क्राइब करें बेल आइकन प्रेस करें लाइक करें औ आज एक मार्ट 2019 और इसकी जो न्यूज है वो नए एमडी और शियो रवनीच सिंग गिल यह चार्ज लेंगे आज से यह अपने काम करेंगे यस बैंक में और यह एमडी और शियो है नए और इसका भाव इस वक्त 235 रुपिया 60 पैसे के असपास चल रहा है एक मार्ट 2019 को और इस पर लाइब ट्रेडिंग हो रही है अब देखे किस तरह से यह शियर जो है इनका अभिननदन करता है शाम तक यह डिसाइड होगा और फ्रेंड्स यह अगर 246 अपना ब्रेक करेगा तो आपको यह फिर उपर की तरफ मिल सकता है जो यह इस बैंका अप्रेंड रहेग 246 अगर यह ब्रेक करता है और उसके उपर 247 के उपर अगर क्लोज होगा तो आपको फिर यह और उपर की तरफ दिख सकता है और डाउन ट्रेंड में इसने 225 जो अपना ब्रेक किया था तभी यह 235 की तरफ गया था वही नीचे की तरफ आप जो सपोर्ट रहेगा तो 223 औ 225 और उससे भी नीचे बंद होगा तो आपको फिर यह 213 और 200 के आसपास फिर नेक्स भी होगा नीचे की तरफ तो फ्रेंड्स यह शेर इस तरह से ट्रेट कर सकता है डाउन साइड में और अप साइड का भी जैसे मैंने बताया और पहले भी मैंने वीडियो बताया था कि अ और आपको उपर के तरफ दिख सकता है और यह अभी हाल जो 170 169 से जो इसने जम मारा था और काफी उपर एक दिन में बढ़ गया था और उसके बाद अभी 225 के आसपास है और जिन्होंने नीचे की लेवल पे लिए रखा है शेयस बैंक को आप अपने stop losses को बढ़ाते जाए और जब यह गिरता है तो बहुत तेजे से भी गिरता है फिर बेशने का मौका नहीं मिलता है तो आप उसको जो है अपने stop losses को बढ़ाते जाए और अपना profit को और आगे करते जाए ताकि आपको और जो पार्शल देखे आप जिन्होंने नीचे की तरफ भी लिया अगर आप को एक मेने में अच्छा profit मिलना है तो partial booking भी कर सकते हैं ताकि आप stock में बने रहे हैं और उस तरह से आप अपना काम भी कर सकते हैं पार्शल booking करके और stop loss के तरू भी और नीचे की तरफ आए तो अपना stop loss लगा के ही काम करना चाहिए जो आपको profit मिलते हैं काफी देखे मैंने बताया अगर जो नए लोग देख रहे हैं इसमें न्यूज यह है कि इनके जो एंडी है रबनीत सिंग गिल वह आज से चार्ज लेंगे यहस बैंग में और जो stock अभी काम कर रहा है 235 रुपय के आसपास काम कर रहा है आने वाले दिनों में अगर यह 246 के उपर 247 के पर बंद होगा तभी आपको यह अफ्टेंट भी दिख सकता है और डाउन ट्रेंड में आपको जैसे मैंने बताई 223 225 से नीचे अगर क्लोज होगा फिर दीचे की तरह 213 और उसके बाद फिर नेक्स भी होगा दिखे 201 के आसपास इसने लोग बनाया था अभी पिछले ट् आते हैं सब्सक्राइब का बटन और बेल आइकन प्रेस करिए ताकि आपको इसी तरह से इंडिया का जो शेयर मार्केट है उसके बारे में न्यूज और अनलिसस मिलेगा फिर नया कोई वीडियो लेके आएंगे आज के लिए इतना ही धन्यवार